भारत की पहली महिला पहलवान थी जिनको ओलम्पिक में मेडल मिला और उस समय पूरे देश के करोणों महिलाओं ने पूरिशों ने देशवासियों ने अपने आपको गौर्वानमित महसूस किया कि एक महिला पहलवान ने ओलम्पिक में अपना नाम स्थापित किया मेडल ले के भारत के लिए आई और यह बहुत ही दुखत छण है बहुत ही पीड़ा दायक छण है कि आज अपने बैग में वो पूरा मेडल भरके गंगा में प्रभाहित करने जा रही थी उनके साथ कई और पहलवान थे विनेस फोगाट से लेके और तमाम बजरंग पुनिया वो सब न ये तैं किया कि हमें ये मेडल गंगा में प्रभाहित करना है वज़ा क्या है वज़ा है कि एक लंबे संघर्स के बाद उनको नयाय नहीं मिला यहीं दिल्ली में वो लोग बैठे रहें उनको घसीटा गया मारा गया पीटा गया उस दिन जिस दिन लोकतंतर के सबसे बड़े प्रधान मंतरी जी को वो अपनी चुपी तोड़नी चाहिए इन पहलवानों से बाचीत करनी चाहिए कल नरेश टिकैद जी ने इस दिसा में अपनी और से जो पहल ली है वो धन्यवाद के पात रहें कि कम से कम उन्होंने पहलवानों को अपना मेडल रवाहित करने से रोका लेकिन जो काम सरकार का है जो काम मोदी जी का है जो काम प्रधान मंतरी जी का है यही बेटियां जब मेडल लेके आती हैं तो सबसे पहले पहली ट्रेन से उन लोगों को बलवा के पहली फ्लाइट से उन लोगों को बलवा के फोटो खेचाने के लिए प्रधान मंतरी जी बे मामले में हस्तक शेप करना चाहिए और अपनी चुपी तोड़नी चाहिए वरना ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो उनका नारा है वो एक खोखला और मैं तो कहूंगा कि बकवास सावी को रहा है नहीं मैं समस्तों भारत में ही इसके सवाल उठ रहे है भारत के गली महले गाओं में इसके सवाल उठ रहे है